दोस्तों, आप सभी कछुए के बारे में तो जानते ही होंगे। ये एक ऐसे जीव हैं जो बहुत ही धीमी चाल से चलते हैं और बहुत से लोग इन्हें अपने घरों में भी पालते हैं क्योंकि इन्हें पालना बहुत ही शुभ माना जाता है। ये कछुए पानी और जमीन दोनों जगहों पर रह सकते हैं और इनके पास एक सुरक्षा कवच होता है जिसका इस्तेमाल ये खतरे के वक्त अपने आप को छिपाने के लिए करते हैं। ये एक ऐसे प्राणी हैं जो बहुत ही लंबे समय तक जीवित रहने के लिए जाने जाते हैं और आपको बता दूं कि इस दुनिया में इनकी लगभग तीन सौ से भी ज्यादा प्रजातियां पाई जाती हैं। लेकिन क्या आपको पता है इन कछुओं का जन्म कैसे होता है? अगर नहीं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, इस प्रक्रिया में सबसे पहले नर और मादा का मिलन होता है और इनका ये मिलन लगभग आधे से एक घंटे तक चलता है। तो जैसे ही इनके मिलन की प्रक्रिया समाप्त हो जाती है उसके चालीस से पचास दिनों के बाद मादा अंडे देने की अवस्था में आ जाती है। आपको बता दूं कि ये कछुए ज्यादातर गर्मियों के मौसम में ही अपने अंडे देते हैं क्योंकि गर्मी का मौसम अंडों को अच्छे से हैच होने में मदद करता है। तो जैसे ही मादा Kachhua समुद्र के तट पर पहुंच जाती है उसके बाद ये अपना अंडा देने के लिए सुरक्षित स्थान की तलाश करती है। तो जैसे ही मादा को कोई सुरक्षित स्थान मिल जाता है उसके बाद ये अपना घोंसला बनाना शुरू करती है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि कितने आराम से ये अपना घोंसला बना रही है। आपको बता दूं कि इन्हें गड्ढा खोदने में बीस से पच्चीस मिनटों का समय लग जाता है और इनके गड्ढे की गहराई लगभग सात से आठ इंच तक होती है। तो जैसे ही इनका घोंसला तैयार हो जाता है उसके बाद ये अंडा देना शुरू करती है। आपको बता दूं कि ये एक बार में लगभग दो सौ अंडे दे सकती है, लेकिन इस प्रक्रिया के दौरान कुछ अंडे एक दूसरे से टकरा कर टूट जाते हैं, जो सबसे बुरी बात है। तो जैसे ही ये सारे अंडे दे देती है उसके बाद ये अंडों को रेतीली मिट्टी से दबाना शुरू करती है। तो जैसे ही ये सारे अंडे को दबा देती है उसके बाद ये मादा अंडों को उसी हाल में छोड़कर वापस समुद्र में चली जाती है। और अगर वीडियो इंटरेस्टिंग लग रही हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो लगभग पचास से साठ दिनों के बाद इन अंडों से बच्चे बाहर निकलना शुरू होते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये कितने छोटे और प्यारे होते हैं और ये निकलते ही सीधे समुद्र की ओर जाने लगते हैं। लेकिन इस बीच इन्हें कई खतरों का सामना करना पड़ता है, जिसमें पशु पक्षी, केकड़े और भी कई सारे शिकारी जीव इनका शिकार कर लेते हैं, जिसके कारण इनकी संख्या और भी कम हो जाती है। और जो बच्चे समुद्र तक पहुंचने में कामयाब हो जाते हैं उसके बाद वो पूरी तरह से आजाद हो जाते हैं। लेकिन समुद्र की गहराइयों में भी ये सुरक्षित नहीं होते हैं क्योंकि बहुत से समुद्री जीव इनका शिकार कर लेते हैं और यही कारण है कि बहुत ही कम बच्चे वयस्क होने तक जीवित रह पाते हैं। आपको बता दूं कि ये बच्चे शुरुआती दौर पर समुद्री मछलियों के अंडे खाते हैं और जैसे जैसे ये बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे इनकी खुराक समय के साथ बदलती जाती है। आपको जानकर हैरानी होगी कि इन्हें वयस्क होने में पूरे तीस सालों का समय भी लग सकता है। और आपको बता दूं कि इन कछुओं का जीवन काल लगभग ढाई सौ से तीन सौ साल तक होता है। और चींटी का जन्म कैसे होता है जानने के लिए स्क्रीन पर आ रही वीडियो पर क्लिक करें। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो।